PAN-Aadhaar को लिंक कराना है तो ये बात आपको पता ही होगी। आपको ये भी पता होगा कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने आधार को पैन से लिंक करने की deadline बढ़ा दी है और अब आप 30 जून 2023 तक इन दोनों अहम दस्तावेजों को लिंक कर सकते हैं। अगर इसके बाद भी कोई टैक्स पेयर पैन को आधार से लिंक नहीं कराता है तो उसका पैन inoperative हो जाएगा, यानी काम नहीं करेगा। तो अगर आप 31 मार्च 2023 तक यानी PAN-Aadhaar की पिछले deadline तक ये काम नहीं कर पाए हैं तो अब आपको पेनाल्टी चुकानी होगी। पेनाल्टी की रकम हजार रुपए है और ये रकम चुकाकर आप अपने पैन को आधार से अब लिंक कर सकते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZ MONEY और मैं हूं Shreya Thakur. Income tax department ने कहा है कि 1 जुलाई 2023 से अनलिंक्ड पैन inoperative हो जाएंगे। पैन को 30 दिन में हजार रुपए देकर तय अथॉरिटी के यहाँ आधार से लिंक करके ऑपरेटिव किया जा सकता है। तो यहाँ हम आपको बता रहे हैं कि कैसे स्टेप बाय स्टेप आप हजार रुपए पेनाल्टी चुकाकर अपने पैन को आधार से लिंक कर सकते हैं। यहाँ हम आपको एक और बात बता देते हैं, PAN-Aadhaar लिंक करने में एक अपडेट भी हुआ है। लेट फीस चुकाने के लिए आपको Assessment Year को AY 2024-25 के तौर पर चुनना होगा। साथ ही आपको इसका payment type other receipts 500 के तौर पर स्पेसिफाई करना होगा। 31 मार्च 2023 से पहले Assessment Year 2023-24 को पेमेंट के लिए सेलेक्ट किया जा रहा था। तो चलिए पैन को आधार से लिंक करने की पूरी प्रोसेस आपको बता देते हैं। सबसे पहले तो income tax return e filing website, दिखाई गई वेबसाइट पर लॉग इन कीजिए। ई फाइलिंग पोर्टल के होम पेज पर जाइए और क्विक लिंक सेक्शन में लिंक आधार को सेलेक्ट करें। अपना पैन और आधार नंबर डालें। Continue to pay through e pay tax पर क्लिक करें। ओटीपी पाने के लिए अपना पैन दर्ज करें। अपने पैन और मोबाइल नंबर को कंफर्म करें। आप अपने ई पे टैक्स पेज पर पहुंच जाएंगे। इसमें ईयर 2024-25 सेलेक्ट करें और पेमेंट टाइप को अदर रिसीट्स 500 सेलेक्ट करें। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करें। ई फाइलिंग पोर्टल पर आधार पैन लिंक रिक्वेस्ट को सबमिट करें। आधार पैन लिंक रिक्वेस्ट को पोस्ट लॉगिन और प्री लॉगिन मोड दोनों में किया जा सकता है। इस तरह से आप अपने पैन को आधार के साथ लिंक कर सकते हैं और बाद में होने वाले पचड़ों से बच सकते हैं। सरकार ने पैन को आधार के साथ लिंक कराना जरूरी बना दिया है। इससे सरकार को टैक्स की चोरी पकड़ने में मदद मिलेगी। जाहिर है, अगर आपने अभी तक अपने पैन को लिंक नहीं किया है तो इसे फटाफट कर लीजिए। इससे आप बाद में होने वाले परेशानियों से बच जाएंगे। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही जो हमारे नए व्यूअर्स हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।